तो फ्रेंड्स, जब भी हम लोग पोर्टफोलियो बनाते हैं तो कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं कि जो लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हैं और BHARTI AIRTEL का जो शेयर है वो उनमें से एक है। और आप देख सकते हैं कि लगातार स्टॉक जो है उसका ट्रेंड आप देखते जाइए और वो ट्रेंड जो है वो ऐसे ऐसे भी मिलेगा आपको। देखिए, एक सीधी लाइन नहीं होती किसी भी स्टॉक की, लेकिन ट्रेंड आपको पहचानने आना चाहिए। और आज के डेट में आप देखिए स्टॉक जो है वो ऑल टाइम हाई पर आकर के क्लोज होता हुआ नजर आया फ्रेंड्स। तो आप अगर देखें इसके रिसेंट रनअप को मैं दिखाने की अगर कोशिश करूं तो 2018 से 29 अक्टूबर 2018 पांच साल के रनअप की बात करें तो दो सौ अंठावन रुपए से ये स्टॉक जो है वो तीन गुना से भी ज्यादा होता हुआ आपको नजर आया। देखिए, धीरे धीरे स्टॉक चलते हैं और काफी हर्डल्स होते हैं लार्ज कैप की जहां तक बात करें। और उसके बाद कंपनी जो है नुकसान में थी, टेलीकॉम सेक्टर में आपको जियो परेशान करता हुआ नजर आया और उसके बाद क्वार्टरली पे, क्वार्टरली दर क्वार्टरली कंपनी का परफॉर्मेंस इंप्रूव होता हो गया और आप देख सकते हैं कि कंपनी ने कितना जबरदस्त यहां पे परफॉर्म किया। इस परफॉर्मेंस के हिसाब से आज कंपनी का जो शेयर है उसने आठ सौ उनचास रुपए की क्लोजिंग लगाई। फ्रेंड्स, आठ सौ उनचास रुपए की क्लोजिंग के बाद अब ये स्टॉक मेरे ख्याल से ये ठहरने वाला नहीं है। आप देखिए कि ये स्टॉक जो है जबरदस्त तरीके से बढ़ता हुआ आपको आज के सेशन में नजर आया। वॉल्यूम भी अच्छा खासा इस स्टॉक में आप देखिए आज के सत्र में आपको यहां अच्छा खासा वॉल्यूम सपोर्ट के साथ मिलता हुआ नजर आया। स्टॉक इनफैक्ट उससे भी ऊपर जाते हुए नजर आया था। मैं अगर इसके इसको पॉइंट कर लूं, स्टॉक जो है आठ सौ इक्यासी से फिर थोड़ा सा करेक्शन लेता हुआ आठ सौ उनचास पे बंद हुआ था। तो अब यहां पर ये स्टॉक मेरे ख्याल से रुकने वाला है नहीं, इसकी अब रफ्तार और बढ़ने वाली है। तो रिस तो अभी आपको कम से कम यहां से अपसाइड के रूप में कम से कम पांच प्रतिशत का अपसाइड मेरे ख्याल से ऑल टाइम हाई के बाद मिलने की उम्मीद आपको लगा लेनी चाहिए। अब अगर ईएमए की बात करें फ्रेंड्स, तो ईएमए जो है स्टॉक का वो है आठ सौ अट्ठारह और उसके कहीं ऊपर जाकर के स्टॉक जो है आठ सौ उनचास रुपए पर बंद होता हुआ नजर आया। अब ये आठ सौ उनचास का मतलब है कि यहां पर तेजी का रुख यहां पर बनने वाला है। अब फ्रेंड्स जो दूसरा स्टॉक है वो है बिरला स्टॉक। Birlasoft में लगातार कमजोरी आई, उच्चतम स्तर इसका पांच सौ चौहत्तर है। अगर जो जनवरी दो हज़ार बाईस के बाद की बात करें तो लगातार स्टॉक करेक्ट होता हुआ नजर आया। IT sector में जो कमजोरी आई और उसके बाद इस पर्टिकुलर रीजन में स्टॉक जो है वो कंसोलिडेट होता हुआ नजर आया और स्टॉक ने नीचे का स्तर जो छुआ था वो था दो सौ पचास। दो सौ पचास के लेवल को छूने के बाद, कंसोलिडेट होने के बाद स्टॉक लगातार अपसाइड में आता हुआ नजर आ रहा है। फ्रेंड्स, दो सौ पचास का जो स्तर था वो आपको उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस इसी साल, और उसके बाद स्टॉक लगातार आपको अपसाइड होता हुआ नजर आया। दो सौ पचास रुपए से तीन सौ तिरालीस, नौ नब्बे रुपए का अपसाइड स्टॉक में जो है वो दो महीने के अंदर आपको मिल गया है फ्रेंड्स। तो यहां पर आपको अपनी नजर रखनी है फ्रेंड्स। ऊपर के स्तर पर मैं आपको यहां पर बताने की कोशिश करता हूं कि इसके जो रेजिस्टेंस है वो तीन सौ अंठावन, तीन सौ अंठावन, तीन सौ तिहत्तर, तीन सौ अंठावन और तीन सौ तिहत्तर के लिए आपको यहां पे अपनी पोजीशन जो है वो मेंटेन करनी चाहिए। इसके अगर ईएमए की बात करें फ्रेंड्स तो यहां पर तीन सौ चौंतीस रुपए का ईएमए है और स्टॉक ने क्लोजिंग लगाई है तीन सौ तिरालीस रुपए, तो अभी आसपास उसी के है, लेकिन तेजी का रुख इस स्टॉक में लगातार बना हुआ है। फ्रेंड्स, दिन का तीसरा स्टॉक आज की इस वीडियो में Tata Motors है। ईएमए की बात करें तो पांच सौ बीस रुपए, पांच सौ बीस रुपए यहां पर लेवल है और स्टॉक की क्लोजिंग हुई है 526, तो थोड़ा सा यहां पर एक कसमकस की स्थिति है। स्टॉक ने अच्छा खासा जो है कंपनी ने रिजल्ट दिया है, उसके बाद से स्टॉक में अपसाइड आपको देखने को मिली है। कुछ कमजोरी भी थी और उसके बाद यहाँ पे वो जो कमजोरी थी वो 510 रुपए तक स्टॉक को ले गई, लेकिन फिर से रिबाउंड होता हुआ नजर आ रहा है। तो हो सकता है कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस आपको पांच सौ पैंतीस रुपए का मिले और 532, 535 के रेंज को पार करने के बाद आपको फ्रेश तेजी नजर आएगी इस स्टॉक में। तो फ्रेंड्स आज के तीन स्टॉक्स, इस पर अपडेट आपको कैसा लगा वीडियो में कमेंट कर कर जरूर बताइए और इस चैनल को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much friends.